बिहार के चुनावी समर में kanhaiya kumar मोतिहारी के चकिया में चुनावी सभा को संबोधित करने पहुंचे। यहां उन्होंने पिपरा के भाकपा माले के उम्मीदवार राजमंगल प्रसाद कुशवाहा के समर्थन में वोट की अपील की। इस दौरान लोगों की अधिक संख्या में भीड़ रही। kanhaiya kumar के मंच पर पहुंचते ही कुछ देर के लिए अफरा तफरी मच गई। उनके साथ दर्जनों लोग मंच पर चढ़ गए। भीड़ बढ़ने से मंच से कुछ लोगों को वापस उतारा गया। आपको बता दें कि चुनाव में प्रचार से कन्हैया कुछ दूरी बनाए हुए हैं, लेकिन जहां भी वो प्रचार के लिए जा रहे हैं, जनता की अपार भीड़ कन्हैया को सुनने के लिए पहुंच रही है। मोतिहारी के चकिया की चुनावी सभा में भारी भीड़ के बीच kanhaiya kumar ने केंद्र सरकार पर जमकर हमला बोला। इस दौरान दर्शकों ने खूब तालियां बजाई। वहीं सभा में kanhaiya kumar के दूसरे निशाने पर नीतीश सरकार रही, जहां उन्होंने सुशासन की सरकार को पूरी तरह फेल बताने में कोई कसर नहीं छोड़ी। kanhaiya kumar ने nitish kumar और बीजेपी की सरकार पर कई आरोप लगाए। उन्होंने कहा कि nitish kumar आप बिहार को संभालने में अक्षम हो चुके हैं। वहीं kanhaiya kumar ने बिहार में महागठबंधन की सरकार बनाने का दावा किया। कन्हैया ने कहा कि nitish kumar की सरकार युवाओं की सबसे बड़ी दुश्मन है और रोजगार देने के मामले में फिसड्डी साबित हुई है। पलायन का दर बिहार में सबसे ज्यादा अधिक है और अगर युवाओं का पलायन ऐसे ही होता रहा तो जल्द ही बिहार से युवाओं का दिखना बंद हो जाएगा।